सही करियर की रहा चुनना प्रत्येक छात्र की जीवन में एक निर्नायक मोड होता है। करियर के संदर्भ में जो ठान लिया है वो तो करना ही चाहिए लेकिन लगातार बदलती परिस्थितियों के साथ खुद को विकसित करना सभी विकल्पों को देखना भी महत्वपूर्ण है। कि जड़ क्या है यह जड़ यह है कि आप कुछ बनना चाहते हैं। कि एक बार मन में तय कर लिजिए कि मैं जिन्दगी में कुछ करना चाहता हूं। कि जब तक बनना चाहता हूं आप सोचते हैं आप अपनी स्वतंतरता को खो देते हैं। कि अपनी स्वतंतरता को एक प्रकार से समर्पित कर देते हैं। आप उस एक पाने के लिए गुलाम बन जाते हैं उसके और इसलिए आपकी सारी जिन्द की सिकूर्ती चली जाती है। जिन्दगी में बनने के सपने निराशा की गारंटी है जी। कियोंकि आपने सोचा कि मैं दॉक्टर बनूंगा, इंजीनियरबने है, समाज में प्रतिश्टा हैं लेकिन गर आने के बाद यार। कि डॉक्टर बनना था नई बना डॉक्टर बनना था नई बना यही रोते रहते हैं और इसलिए कि क्राइंग की दुनिया नहीं ट्राइंग की दुनिया चाहिए रोते रहे नहीं चाहिए इसलिए मेरा अग्रह रहेगा कि आप कम से कम कुछ करने का सपना देखिए और करने का जब सपना देखते हैं, उसमें से आपको satisfaction मिलता है, नया करने का इरादा पैदा होता है, नया इरादा संकल्प बन जाता है, फिर एक बार आगे बढ़ने का मन कर जाता है, और आप करते चलते हैं, और बनते चलते हैं, आपको भी पता नहीं होता है, क्या बनने निकले थे, क् करते ही जो बन गए, उसका satisfaction लेवल, उसका आपका experience की ताकत, उसका आपका confidence, इसकी ताकत बहुत बड़ी होती हैं, और इसलिए मैं आप सभी नवजवारों से आगरा करूंगा, ये केरियर नाम का शब्द, कुछ बनना तय करके करने से, आप गुलाम हो जाते हैं, फिर सारा सोच, दिन चरिया, जीवन, यार, दोस, सब उसी में सिमट जाता है, करने का इरादा होगा, तो सारे रस्ते खुल जाते हैं, हर प्रकार से, अगर मान लीज़ा आपने ताई कि अबे मुझे मुझे मुंबई जाना है, फिर कार से जाओंगा, प्रेंज से जाओंगा, हवाई आज के जमाने में बच्चों और युवाओं के लिए अंगिनत विकल्प और अफसर है, असीमित आसमान है, विशाल और विविधता से भरा क्षितेज है, अपने आपको कभी सीमित ना करें, जब करियर की बात हो रही हो, तो ये भी जरूरी है कि हम समझें कि असपल होने का मतलब जीवन पूरी तरह से असपल होना नहीं है, वो कहते हैं न, कर्म योगी अपना भागे स्वयम लिखते हैं और अफसर उनके कदम चुमते हैं, ये तनाव एक्जाम का नहीं है, जो तनाव आप अनुभव कर रहे हैं, और जिसको आप एक्जाम का तनाव कहते हैं, वो वो तनाव आपके अंदर एक मन में एक एंबिशन पड़ा हुआ है, एक आखांग्शा पड़ी हुई है, कि मुझे ये बनना है, उस बनने के लिए ये एक्जाम मेरे लिए जीवन बरन का मुद्दा है, अगर मैं विफल रहा या विफल रही, तो आगे के सारे दरवाजे बंद हो जाएंगे, आपको एक्जाम की सफलता का टेंशन नहीं है, आपने खुद को एक केरियर के साथ जो अइडेंटिफाई कर दिया है, मुझे ये बनना है, बनने के लिए ये रास्ता है, इस रास्ते पर मैं नहीं पहुँच पाया, तो मैं शायद जीवन में निकम्मा हो जाओंगा ये प्रेंशन है बिलकुल सही कई बार हमारे मन में सफलता असफलता जीवन मरण का प्रश्ण बन जाता है ऐसा लगता है कि असफलता मतलब सब कुछ खत्म लेकिन कभी ना भूलें कि जीवन अनंत संभावनाओं से भरा हुआ है लेक मा एक सुझाव देगी तो पिता जी दूसरा सुझाव देगे तो अंकल तीसरा सुझाव देंगे तो महले के दोस्त और चौथा सुझाव देंगे और हम कंफूज हो जाते हैं ये कंफूज होने के पीशे एक कानन ये है हमें अपने विशे में पता है क्या मेरा अपना passion क्या है मेरी रूची किसम है और मैं मेरी रूची के अनुसार इसके पहले कुछ कर पाया हूँ क्या मेरे सपने क्या है वो बात की बात है पहले मेरा passion क्या है और उसके बाद आप माबाप को भी convince कर सकते कि देखिए आठवी कक्षा में मैंने इसमें इसा किया था, नौमी मैंने इसा किया था, मेरे टीचर मुझे ये बता रहे थे, उस समय तहसिल के अंदर जब competition था तो मैं गया था, मैं ये करके आया था, मुझे लगता है कि मेरे भीतर ये ताकत है, कभी हमने अपने टीचर, जिसके प्रति हमारा लगाओ हो, उनके साथ बाते करनी चाहिए, जिसा आप मुझे चार साल से पढ़ा रहे हो, मुझे देखते हो, आपको क्या लगता है, मुझे क्या करना चाहिए, और ऐसा नहीं कि टीचर समय नहीं देते हैं, अगर को विद्यार्थी, लेकिन ज्यादा कन्फूजन इस बात का नहीं होता है, कि कोई आपको क्या कहता है, माबाब क्या कहते हैं, आप खुद कन्फूज हैं, ये समस्या है, कन्फूज इसलिए हैं, क्योंकि आपको पता नहीं है, कि आपको क्या मुझे हैं, हाँ, ये सवाल बहुत स्वाभावी है कि दस्वी या बारवी के बाद क्या हो यह हर बच्चे के मन में होता है और न मैं इसे इंकार कर सकता हूँ और न कोई वर उससे इंकार कर सकता है बहुतों के लिए ये सवाल चिंताओं और निराशा फैलाने वाला हो सकता है दुर्भाग्य से आज के चकाजाउंद भरे यूग में सेलिब्रिटी के कल्चर के कारण और उसका प्रभाव होने के कारण स्टूडन्ट लाइफ में एक धारणा बन गई है कि जो टीवी पर आता है जिसकी अख़बारों में चर्चा होती है वैसा कुछ बनना है वैसा कुछ करना है यह बुरी बात नहीं है लेकिन जीवन की सच्चाहिश से यह बहुत दूर है यह जो प्रचार माध्यवमों में हजार दो हजार लोग हमारे सामने आते हैं दुनिया इतनी छोटी नहीं है इतनी बड़ी विश्व व्यवस्था इतना लंबा मानव इत्यास इतनी स्तेजी से हो रहे परिवर्तन बहुत सारे अवसर लेकर कर आते हैं जीवन की सच्चाहिए हैं कि जितने लोग हैं उतनी विविन्नताएं हैं जितने लोग हैं उतने अवसर भी हैं हमें अपनी जिग्यासा का दाहरा बहुत बड़ा करने की आवशकता है उसको विस्तार देने की आवशकता है और इसलिए आवशक है कि दस्वी क्लास में बारहवी क्लास में भी आप अपने आसपास के जीवन को अबजरु करना सिखिए आपके आसपास इतने सारे प्रोफेशन है नेचर अब जॉब्स है और बदलते हुए नेचर अब जॉब्स है खुद को ट्रेन करिए अपनी स्कील भढ़ाईए और उसका लाव उठाईए करियर के चुनाओं में एक पक्ष ये भी है कि बहुत से लोग जीवन में इजी रूट की तलास में रहते हैं बहुत जल्दी वहवाही मिल जाए आर्थे ग्रूप से बड़ा स्टेटस बन जाए ये इच्छा ही जीवन में कभी-कभी हर बार नहीं कभी-कभी अंधिकार की शुरुआद भी करने का कारण बन जाती है फिर ये अवस्ता ऐसी होती है जिसमें सपने पालना और देखना तर अच्छा लगता है सपनों में खोए रहना अच्छा लगता है सपने देखना अच्छी बात है लेकिन सपने को लेकर के बैठे रहना और सपनों के लिए सोते रहना ये तो सेही नहीं है सपनों से आगे बढ़कर अपने सपनों को पाने का संकल्प बहुत महत्वपूर है आपको सोचना चाहिए कि आपका वो कौन सा एक सपना है जिसे आप अपने जीवन का संकल्प बनाना चाहेंगे जैसे ही आप ये संकल्प ले लेंगे आपको आगे का रास्ता भी उतना ही साफ दिखाई देना लगएगा अरे ये तो कितना आसान था मोदी जी के मंत्र कितने सिंपल और यूसफुल है अब टेंशन भी दूर और कन्फ्यूजन भी और बिल्कुल ठी कहते हैं मोदी जी जीवन एक अविरत यात्रा है अपनी अंतह प्रेणा रुचियों और ख्शमताओं के आधार पर अपने करियर का निर्णाय लें और जुट जाए सभलता अपने आप आपके बीछे दौरती हुए आएगी